जै मातादी सब को नवरातरी की हारदिक शुप कामनाए नवरातरी में कैसे करे माता रानी की अराधना कैसे करे माता रानी को प्रसन और श्री दुर्गा इस्तुति के कौन से अध्याय का पाठ किसलिए करना चाहिए आज हम उसी विश्य में चर्चा करेंगे तो चलिए बात करते हैं, निशकाम भाव से रोजाना पढ़ने वाले यह पाठ करें, दुर्गा कवच, मंगला स्रोत, अर्गला स्रोत, कीलक स्रोत, काली, चंडी, लक्षमी, संतोशी माता स्रोत, नम्र प्राथना, नव दुर्गा स्रोत तथा आरती, हर प्रकार की जिन्ता हटाने के लिए दुर्गा शप्तशती का प्रतम अध्याय का पाठ करें, हर प्रकार के जगडे जीतने के लिए दूसरे अध्याय का पाठ करें, शत्रू से छुटकारा पाने के लिए दुरगा शफ्तशती के तीसरे अध्याय का पाठ करें भक्ती-शक्ती या भगवती के दर्शन पाने के लिए चौथा व पाँचवे अध्याय का पाठ करें डर, वहम, प्रेत जाया, आदी, हटाने के लिए छठा अध्याय, हर कामना की पूरी करने के लिए सातवां अध्याय, मिलाप, वशी करन के लिए आठवां अध्याय, सफर पर जाने से पहले दुर्गा कवच शर्द्धा और सुद्ध भावना से पढ़े धन दौलत कारोबार के लिए चंडी स्रोत कलह कलेश शिंता से बचने के लिए महाकाली लक्षमी नवदुर्गा स्रोत पढ़िए पाठ के समय गंगा जल साथ रखे शुद्य आसन बिछा कर बैठे घी का जोद प्रजवलित करे धूप दीप जलाएं पाठ के बाद चरणा मृत पीले और अपने मस्तक आखों और अंगों को इस परश करे मंगलवार को कन्या पूजन अवश्य करे कन्या साथ वर्ष की आयुक से कम होनी चाहिए तो इस प्रकार से दुर्गा इस्तुती के अध्याय का पाठ करिए आपके जीवन में मंगल ही मंगल होगा जै माता दी